नमस्कार दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है उसका टॉपिक है इंटल सी एसमी वर्जन 11-20 सपोर्टेट सीप्यू एंड जेनरेशन आप मेरे स्कीन पर देख रहेंगे कि मैंने एक चार्ट रेडि किया है इस चार्ट में क्या है कि अब तक जो भी सीएसमी के वर्जन आये है उस पूरे वर्जन का मैंने लिष्ट दिया है कौन-कौन से सपोर्टेट सीप्यू है वो लिष्ट यहां पर बताया है वर्जन के अकौर्ड़िंग कौन-कौन से जनरेशन होते हैं वो यहां पर बताया है और कब यह बढ़ पर बताया है और कब यह रिलिज हुआ था जनरली क्या होता है कि हमारा जो इन्तल बायोस होता है उसमें एक प् advocating होता है Ito तो यहां पर जो discussion में कर रहा हूं, वो क्या कर रहा हूं, version 11 से, जो कि हमारा CSME version होता है, generally क्या होता था, CSME version, यह आप देख सकते हैं, कब रिलीज हुआ है, 2015-16 में रिलीज हुआ, और यह generation क्या था, आपका, 6-7 generation जब start हुआ था, मतलब हमारा processor क्या था, Skylake और Kb Lake, है न, तो CSME version 11 जो है, वो Skylake और Kb Lake दोनों के लिए है, मतलब 6 और 7 generation, और इस से पहले जो family हुआ करती थी, CSME से पहले होती थी, M.E. family, और M.E. family में क्या होता था, आप यह कह सकते हो, 1st generation से ले करके, आपका 5th generation तक आ जाता था, तो उस हिसाब से, जैसे कि वर्जन 10 हो गया, यह आपका 5th generation का हो जाता था, वर्जन 9 हो गया, यह 4th generation का था, वर्जन 8, 3rd generation, यह इस हिसाब से यह generation चलता है, और इसकी सुरुआत हम कहां से कर रहे हैं फिलहाल, यह पर्जन 6 हो गया, आपका 5th generation, तो यह M.E.Family थी, M.E.Family उसके अलावा एक आया, C.S.M.E.Family, करक्ट, इसके अलावा आपने देखा, एक T.XE भी आता है, और एक आता है, C.S.T.XE, मतलब कुल मिला के, Intel BIOS का जो management firm engine है, जो firmware है, उसमें total कितने family आते हैं, total 4 family आते हैं, तो जिसमें आपका यह processor, आपने नाम से लिएंगे, core i3 का processor, core i5 का processor, core i7 का processor, तो जब से यह processor start हुए न, तब से हमारा क्या हो गया, यह हमने यहाँ पर M.E.Family का version 6 start किया, मतलब core i3 जब आया था, first time जब core i3 आया, और उस processor को क्या बोला गया, जो पहला पहला बार आया था, I think 2010 में आया था आपका, सबसे पहला, core i3 का processor, उसको बोला गया first generation, उसके बाद क्या हुआ, हर year में आप देख रहे हैं, आपका वही processor है, बस क्या हो गया, generation आपका change होता जा रहा है, मतलब core i3 यहाँ पर भी है, core i3 आपका यहाँ पर भी है, अगर हम बोले core i3 यहाँ पर भी है, एक तरह से, है ना, version 18 में भी मिल सकता है, आपको 19 में मिल सकता है, तो है तो वही i3 processor ही, बस every year क्या हुआ, कुछ न कुछ refresh के साथ, कुछ न कुछ अपडेट्स के साथ, कुछ न कुछ आर्टेक्चर में changes करके, उसको अलग-अलग generations का नाम दे दिया गया, जो कि हम यहाँ पर देख रहे हैं, तो जब हम BIOS एडिट करते हैं, तो अक्सर हम क्लीनमी भी करते हैं, तो क्लीनमी में हम इसका discussion नहीं करेंगे, यह हो गया old model, है ना है, यहाँ पर आप देखो, CS में वर्जन 11 से मैंने पूरा का पूरा चार्ड बनाया हुआ है, already हम practically किस तरह क्लीनमी वगरा करना है, वो तो जानते ही हैं, लेकिन कई बार क्या होता है, कि कुछ extra knowledge हो जाए तो उससे क्या नुकसान है, जैसे कि अगर आप देखो, वर्जन 11, वर्जन 11 है, 12, 13, 14, 15, 16, अब आप देखो यहाँ पे, वर्जन 17 आपको कभी नहीं मिलने वाला, आपको सीरा क्या है, वर्जन 16, CS में का वर हुआ, अन्डिफाइन है, अब बुलेंगे यह कौन से जनरेशन को सपोर्ट करता है, वर्जन 17, तो यह भई, पता ही नहीं किसी को, अन्डिफाइन कर रखा है, कब रिलीज हुआ, यह भी नहीं पता, वो होती है, कोई मूवी तो बन जाती है, बट उसको रिलीज नहीं किय जाता, तो उसी तरह हुआ, वर्जन 17 के साथ, इंटन ने अपने इंटरनल परपज के लिए कब वर्जन 17 को बनाया, और कब इसको बंद कर दिया, कुछ पता नहीं, तो वर्जन 17 का आपको कभी भी बायोस नहीं मिलेगा, वर्जन 16 मिलेगा, और वर्जन 16 के बाद डायरेक् और यहाँ पर यहां पर एक जनरेरिशं का मैं आपको यहां पर बता रहा हूँ, जैसे कि हमारा एसका यह आपका 6 जनरेरिशं में आजाता है, फिर जब वर्जन 12 आया, मैंने यहाँ पर इलिज एर भी बता रखा यह है, 2017, 18 के आसपास वर्जन 12 आया, तो यह कौफी लेग तो coffee lake जो था वो 8 generation 10 generation दोनों होता है यह दिखान लगा coffee lake आपका 8 generation में भी आता है coffee lake 9 generation में भी आता है फिर यहां पर थोड़ा सा Intel ने अपने प्रोसेसर का आर्चितेक्ट्चर में changes किया है ना, क्योंकि अगर देखा जाए, sky lake, kb lake coffee lake, same pattern था same design था same architecture था यहाँ पर Ice Lake में थोड़ा सा इन्होंने अपने architecture को change किया है ना तो यह हमारा हो गया 10th generation और version हो गया 13th अब आप देखो कि 10th generation में दो processor है एक Ice Lake भी है और Comet Lake भी है तो आप यहाँ पर देखो आइस Lake भी हमारा 10 generation है Comet Lake भी हमारा 10 generation है तो Comet Lake बहुत हद तक आपका जो इसका design है match किस से करता है इन सब से Coffee Lake, Sky Lake, Comet Lake इस से design match करता है मतब जब हम अपनी repairing में भी जाते हैं ना sections को understand करते हैं तो आप Sky Lake को understand करो चाए KB Lake करो चाए Coffee Lake करो चाए Comet Lake करो almost क्या है design same है design same है जो voltage होते हैं हाँ Ice Lake हमारा थोड़ा सा architecture ही change हो गया तो ये थोड़ा सा different हो जाता है तो ये हमारा 10 generation था then आपको version 15 में आप देखोगे हमेसा Tiger Lake मिलेगा है ना TGL ये हमारा 2020-2021 में release हुआ था और उसके बाद version 16 में आपका क्या है Older Lake और Raptor Lake means 12 generation और 3rd generation के BIOS आते हैं यहाँ पर ऐसा भी होता है कुछ लोग कह सकते हैं कि जो Raptor Lake है वो तो आपका 14 generation है तो ऐसा नहीं है Raptor Lake आपका basically 13 generation में ही आता है हाँ ये होता है कि कुछ Raptor Lake में क्या हुआ extra कुछ अलग से design करके अलग से design क्या मतवे समा सकते हैं कि हलका सा refresh rate बढ़ा दिया clocking बढ़ा दिया तो फिर वो 2023-24 के बीच में आया तो उसको 14 generation भी मान लिया जाता है है ना तो मैं इससे इंकार नहीं करूँगा कि Raptor Lake के कुछ models 14 generation में भी होते हैं Otherwise Raptor Lake जो है mainly आपका 13 generation का processor है है ना फिर version 18 जो है हमारा यह हमारा मेटोर Lake है जो कि 14 generation होगा है ना जो कि 2023 और 2024 अभी यह warranty में चल रहे हैं मार्केट में आ चुके हैं बट यह warranty में हैं अभी आपको यह बहुत ज़्यादा नहीं मिलने वाला है ना और यह आप एक तरह से आपका future हो गया यह आपका future हो गया future की भी बात हमने कर लिया version 19 और version 20 ठीक है ना यह आपका arrow Lake है अब version 20 के है आपका lunar Lake है जो कि हमारा दोनों ही 15th generation है दोनों ही हमारे 15th generation है basically lunar Lake में क्या हुआ है Intel ने अपना processor में AI भी डाल दिया है AI जो artificial intelligence का जो features है वो lunar Lake से आने लगा है अब इसके बाद की क्या story है वो नहीं पता क्योंकि यह जो आप देख रहे है CSME version 20 तक यह आपका क्या है आपके जो Intel के core i-series के processor i3, i5, i7, i9 उसकी बात हो रही है कल को कुछ और भी जैसे market में अभी warranty में चलने है laptop जैसे core ultra 3, core ultra 5, core ultra 7 तो उनका क्या CSME version होगा वो आने वाले time में पता चलेगा है ना जब उसके bios को read करेंगे तब जाके पता चलेगा अभी तो वो latest में है warranty में है मेरे पास उसका bios नहीं आया बादमा की यह सब bios मेरे पास था तो उसके आधार पे यहां पर मैंने एक chart ready किया इससे क्या ओता थोड़ा से generation का भी idea लग जाता है कि अगर हम किसी particular bios में बात करते हैं कि यह 13 generation है तो हाँ कैसे proof करे 13 generation है तो आप मेरे chart को follow कर सकते हैं अगर version 16 है तो 12 भी आता है 13 भी आता है बस यह है अब आपको यह तेकना हो कि 12 है कि 13 है तो आप देख लो older lake है या raptor lake है उस तरह से आप देख सकते हो है ना तो आपको इस तरह से idea लग जाता है जैसे बहुत सारे board जो होते है 10 generation के उसमा ice lake भी आता है टाइगर lake भी आता है यह comment lake भी आता है दोनों ही 10 generation है ठीक है ना तो उस हिसाब से आपको देख लेना होता है तो यहाँ पर मैंने एक शोटा सा वीडियो बनाया ताकि थोड़ा सा CSME versions के बारे में हम जान ले यह version 17 को लेके के बड़ा हवावाई की है कहाँ भाई version 18 की बात तो कर लेते है version 16 की बात करते है 17 के बारे में तो कोई पूछता नहीं क्यों नहीं पूछता क्योंकि आज तक है रिलीजी नहीं हुआ 17 का भायोस आपको मिलने वाला बने तो एक सिंपल सा मैंने चार्ट बनाया हैना इसमें छोटी सी जानकरे देने की कोशिस की तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद